KK Pathak शिक्षा विभाग अवहेलना के रूप में देख रहा होगा कि प्रत्येक जिला के जिला पदाधिकारी को
जी।
अपने जिला के अधीन
हम्म।
किसी भी तरह की कार्रवाई
जी।
जो किसी एक्ट में लिखा हुआ है या एक्ट में नहीं भी लिखा हुआ है तो वह ले सकता है।
जी।
जिला पदाधिकारी के रूप में Patna DM के इस कार्य में कहीं कोई कानूनी अड़चन नहीं दिखाई पड़ रही है।
जी। हाँ। जी। तो क्या लगता है अब आगे क्या होगा इन दोनों के विवाद के बीच?
कुछ नहीं, इसी तरह से ठंड कट जाएगी, दोनों शांत हो जाएंगे।
कुछ नहीं होगा। हाँ। नमस्कार, आप Livecities देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ रोहित वर्मा। देखिए, बिहार का शिक्षा विभाग खूब सुर्खियों में रहता है, कभी IAS ऑफिसर KK Pathak को लेकर तो कभी शिक्षा मंत्री को लेकर। अब ऐसे में बिहार के दो IAS ऑफिसर आमने सामने हैं, स्कूल खोलने को लेकर, स्कूल बंद करने को लेकर। देखिए, कई बातें सामने आ रही हैं। पटना के डीएम स्कूल बंद करने का निर्देश देते हैं। आप जानते हैं कि इस ठिठुरन वाली ठंड में बच्चों के मद्देनजर Patna DM ने ये एक्शन लिया और तेईस तारीख तक स्कूल बंद करने का निर्देश दिया। मगर फिर उसके बाद शिक्षा विभाग जो है KK Pathak के निर्देश पर माध्यमिक शिक्षा के निदेशक ने पत्र लिखा पटना के डीएम को और सभी डीएम को कि तुरंत स्कूल खोले जाए। अब ऐसे में बातें सामने आ रही हैं, आमने सामने जो है दो IAS ऑफिसर आ चुके हैं। हमारे साथ बात करने के लिए रिटायर्ड IAS ऑफिसर हैं, हम विस्तार से बात करेंगे और इस विवाद के बारे में भी जानेंगे कि क्या पटना के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह हैं, क्या उनको विभागीय अनुमति लेनी चाहिए थी या फिर नहीं, क्या उन्होंने गलती कर दी, क्या है, हम जरा जानेंगे। हमारे साथ रिटायर्ड IAS ऑफिसर हैं। सर, क्या लगता है पटना के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह हैं, आप भी इस विवाद के बारे में जानते होंगे, क्या उनको पावर था कि वो खुद से बंद कर सकते थे स्कूल या फिर उनको अनुमति शिक्षा विभाग से लेनी चाहिए थी, KK Pathak से लेनी चाहिए थी? किस तरीके से पूरे विवाद को देखते हैं?
इस विवाद को इस पृष्ठभूमि में देखा जाए
जी।
कि प्रत्येक जिला के जिला पदाधिकारी को
जी।
अपने जिला के अधीन
हम्म।
किसी भी तरह की कार्रवाई
जी।
जो किसी एक्ट में लिखा हुआ है या एक्ट में नहीं भी लिखा हुआ है तो वह ले सकता है।
जी।
जहाँ तक रही बात शिक्षा विभाग के आयुक्त और जिला पदाधिकारी पटना के बीच के इस टसल को या कहिए कि इस अलग अलग अपनी राय और विचार को तो यह कोई मायने नहीं रखता।
जी। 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 जी जी।
ये सभी जिलाधिकारियों को अपने यहाँ की आपात स्थिति को देखते हुए कोई दुकान, कोई परिसर, कोई प्रतिष्ठान, चाहे वो शैक्षणिक संस्था हो, कोचिंग संस्था हो, उसको अस्थायी तौर पर उस विभाग को सूचित करते हुए बंद कर सकता है।
जी जी। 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 जी।
तो इसमें मुझे जिला पदाधिकारी के रूप में Patna DM के इस कार्य में कहीं कोई कानूनी अड़चन नहीं दिखाई पड़ रही है और न पारंपरिक दिखाई पड़ रही है और न ही इसमें कोई विभागीय आदेशों के अवहेलना की बात दिखाई पड़ती है।
जी। हाँ। जी। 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 जी।
अगर विभाग आदेश देता है तो उस आदेश को मद्देनज़र जिला पदाधिकारी पुनः उसी पृष्ठभूमि को देखते हुए अपना निर्णय ले सकता है, वह उसके लिए बाध्य नहीं है।
जी। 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 लेकिन शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के आदेश के बाद जो माध्यमिक शिक्षा के निदेशक हैं, उन्होंने लेटर लिखा Patna DM को और सभी डीएम को कि तुरंत स्कूल को खोले। तो क्या लगता है आपस में थोड़ी खटपट आखिर क्यों नजर आ रही है?
अब यह तो व्यक्तिगत रूप में यह खटपट है या विभागीय रूप में खटपट है, यह तो वे दोनों ही जाने, लेकिन मुझे विभागीय रूप में खटपट होने की बात कम नज़र आती है, क्योंकि विभाग, शिक्षा विभाग अपना स्वतंत्र है, अलग है, उसके अधीन सभी लोग हैं, लेकिन कुछ मामलों में अधीन के पदाधिकारी भी स्व विवेक पर, डिस्क्रिप्शन पर कार्य कर सकते हैं और उसमें यह निहित रहता है कि विभाग और सरकार उसकी अनुमति प्रदान करेगा।
जी। जी। हाँ। अच्छा। जी। हम्म। जी। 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 आप भी बड़े बड़े पदों पर रहे हैं, कलेक्टर रहे हैं, और Patna DM ने जो लेटर में जवाब दिया है उसमें लिखा गया है कि छः महीने तक के लिए कारावास जो है वो भी हो सकती है उल्लंघन करने पर। क्या ऐसा प्रावधान है?
किस चीज़ का उल्लंघन करने पर?
धारा एक सौ चौवालीस।
धारा एक सौ चौवालीस कहाँ लगा हुआ है?
लेटर में Patna DM ने इस बात को लिखा है।
नहीं, धारा एक सौ चौवालीस और स्कूल को बंद करना दोनों अलग अलग विषय हैं।
हाँ। जी। जी।
धारा एक चौवालीस अगर स्कूल में लगाया गया है, इसका अर्थ यह हुआ कि पाँच से अधिक छात्र एक जगह इकट्ठा नहीं होंगे, नहीं खड़ा रहेंगे, नहीं बैठेंगे, नहीं ये करेंगे।
जी। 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 नहीं हो सकता। जी।
वैसे सीआरपीसी के अंतर्गत कार्रवाई करने की बात है, तो सीआरपीसी के अंतर्गत धारा 144 के उल्लंघन की कार्रवाई की जाती है। अब यह मालूम करना होगा कि जिला पदाधिकारी ने धारा 144 लागू किया है कि नहीं। स्कूल बंद किए हैं, यह एक अलग बात हुई, लेकिन धारा 144 लागू किए हैं कि नहीं, स्कूल परिसर में और स्कूल परिसर के 100 मीटर या 200 मीटर के इस
नहीं, धारा 144 जो लेटर जारी हुई थी जिला प्रशासन के द्वारा, Patna DM के द्वारा, उसमें लिखा गया था कि धारा 144 लगेगी।
हाँ, धारा 144 लगेगी तो वो कार्रवाई कर सकते हैं।
क्या अगर KK Pathak स्कूल को खुलवा देते हैं और इधर Patna DM स्कूल को बंद करवा देते हैं और कोई बच्चे अगर स्कूल जाते हैं तो Patna DM के पास क्या क्या पावर है, वो क्या क्या कर सकते हैं?
देखिए, उनके पास पावर बहुत है और वे स्कूल के संचालक को के विरुद्ध कार्रवाई कर सकते हैं। छात्रों के विरुद्ध कार्रवाई करना न्याय संगत नहीं होगा, क्योंकि छात्र तो इसमें कहीं दोषी है नहीं, उनके लिए तो दोनों पदाधिकारी उसके पदाधिकारी हैं।
जी। जी।
तो संचालकों के ऊपर, अर्थात निजी विद्यालयों के संचालक, निजी कोचिंग संस्थान के संचालक, इसके ऊपर कार्रवाई वो कर सकते हैं।
जी। जी। क्या लगता है KK Pathak एक सीनियर IAS ऑफिसर माने जाते हैं और डॉक्टर चंद्रशेखर एक जूनियर IAS ऑफिसर माने जाते हैं, तो ये सीनियर जूनियर की लड़ाई तो नहीं है?
नहीं, ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात मैं नहीं मानता हूँ।
ऐसे नहीं है।
यह एक तरह से KK Pathak शिक्षा विभाग अवहेलना के रूप में देख रहा होगा कि विभाग को इग्नोर करके डीएम ने ऐसा आदेश दे दिया, जबकि ऐसी बात नहीं है। आपात स्थिति में डीएम किसी विभाग का, क्योंकि मैं आपको एक मौलिक बात बताना चाहता हूं कि जितने भी विभाग हैं और उस विभाग के जितने भी एक्ट और नियम हैं, सबके अधीन जिला पदाधिकारी को अपने जिला के अंतर्गत कार्य करने का पावर है।
जी सर। जी। जी।
उदाहरण के लिए अगर जिला पदाधिकारी चाहे तो किसी शराब की दुकान को बंद कर दे सकता है, अवैध पाए जाने पर वो बंद कर सकता है, वह उसका निरीक्षण कर सकता है, वह उस पर छापा मार सकता है। इसी तरह से जिला पदाधिकारी मतलब जिला के हर विभाग का वह प्रधान है।
हम्म, बंद कर सकते हैं स्कूल, किसी से अनुमति लेने की जरूरत नहीं है, सूचना देकर ही स्कूल बंद करना चाहिए।
जी, सूचना दे सकते हैं। हाँ, सूचना दे देनी चाहिए।
हम्म,
जिस पत्र को उन्होंने लिखा स्कूल बंद करने के लिए, उसके नीचे उन्होंने जरूर लिखा होगा प्रतिलिपि प्रधान सचिव शिक्षा विभाग बिहार सरकार पटना।
हम्म, जी, जी, हाँ, जी, जी। तो क्या लगता है अब आगे क्या होगा इन दोनों के विवाद के बीच?
कुछ नहीं, इसी तरह से ठंड कट जाएगी, दोनों शांत हो जाएंगे।
कुछ नहीं होगा। हाँ, ठंड कट जाएगी, दोनों शांत हो जाएंगे।
हम्म।
तो देखिए, ठंड कट जाएगी, शांत हो जाएंगे। और क्या कुछ एक डीएम के पावर होते हैं वो भी इन्होंने बताया है। और देखिए आने वाले दिनों में क्या होता है, क्या ये विवाद बढ़ता है या थम जाता है, देखने वाली बात है। और हम आपको हर एक पहलू से रूबरू करवाएंगे। बहरहाल इस खबर में बस इतना ही। अगर आपने अब तक Livecities को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्द से जल्द Livecities को सब्सक्राइब कर लेंगे। धन्यवाद।